हे गाइस तो गुड नाइट का या गुड इवनिंग नहीं पता, क्योंकि टाइम हो गया सवा दस और ब्लॉग अभी शुरू कर रही हूँ। और आप कहेंगे कि आजकल आप बहुत परेशान रहती हो तो क्या करूँ यार? आजकल सिचुएशन ऐसी चल रही है, पर अब मैंने कहना छोड़ दिया है, क्योंकि मुझे खुद ही समझ नहीं आ रहा कि मेरी लाइफ में चल क्या रहा है। मेरी बेटी आज फिर से बहुत तेज़ बीमार है, उसे स्कूल से जाके लाना पड़ा, उसका कॉल आया कि मतलब मम्मा मतलब मेरे पास नहीं आया, मेरे husband के पास आया था कि पाई लेने आओ, वो पाई कहती है अपने पापा को कि पाई आप मुझे लेने आओ, तबीयत ठीक नहीं है। मेरा husband ने मुझे बताया, मेरा एकदम जी घबरा गया। ट्रस्ट में मैं बहुत स्ट्रॉन्ग हूँ, लेकिन इस चीज़ में शायद हर माँ कमज़ोर होती है। तो मेरे husband भाग कर उसे लेने गए। मैंने कहा, कॉल करना, आप मेरी बात कराना। मैंने कॉल पे पूछा तो उन्होंने कहा, इसको फीवर आ गया है। तो वे गई। आप यकीन माने, रिद्धिमा इतनी बीमार कभी नहीं हुई। साल में दो बार उसको फीवर होता था पहले, जब सीज़न चेंज होता जैसे मार्च में, अक्टूबर में, तब उसे होता था, क्योंकि एक तो उसको टॉन्सिल प्रॉब्लम है, इसलिए उसको बहुत हाई फीवर आता है। या तो फिर मतलब उसको क्या है कि वेदर चेंज होता है तब, अदरवाइज़ वो बीमार नहीं होती है। अभी और मेरे पूरे साल में पहले फीवर ही नहीं होता था कभी। अभी 2022 की अगर मैं बात करूँ, हम दोनों माँ बेटी लिटरली बीमार रहे हैं। मेरी लड़की मतलब महीने में चार बार फीवर आ जा रहा है। तो ये सोचकर मैं बहुत वरीड हूँ, लेकिन खैर उसको फिर मैंने दवाई ववाई दी, पूरा दिन उसी के साथ बिताया, सुबह से कुछ भी नहीं खाया। मैंने उसे पूछा भी, कुछ भी नहीं खाया। फिर सडनली उसको पट्टी वट्टी कर रही थी तो बोल रही थी, मम्मा आप मुझे केक खाना है। फिर मैंने मेरे husband को बोला, तो पता है यार ऑनलाइन मंगवाते हैं तो अच्छा भी नहीं आता। अब बच्चे की मतलब फीवर है वो खाएगी नहीं, लेकिन ऐसा मन होता है। फिर मैंने भावना को बोला, मैंने कहा भावना वो बाहर जा रहे थे कि आप ला दो क्योंकि ऑनलाइन अच्छा नहीं आता। मैंने बोला पेस्ट्री, बोला नहीं, बच्चे को जिद आती है, नहीं मुझे केक ही खाना है। <laughs> मुझे हंसी भी आई। फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, बच्चे की ज़िद है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, बहुत फीवर आता है, trust me hundred four hundred six इतना फीवर आता है उसे। तो केक मंगवाया है, मैं आपको दिखाती हूँ। जब वो बीमार होती है ना, उसका पूरा फेस पूरा ब्लैक पड़ जाता है, पता नहीं क्यों। तो अब हमने डिसाइड किया है कि पहले भी चेक करवाया था हमने, आपको अगर याद होगा मैंने बताया था दो महीने पहले, लेकिन कल मैं फिर इसका पूरा चेकअप करवाने जा रही हूँ ताकि ये सही रहे। बस इतनी सी दुआ और आप प्रेयर कीजिएगा कि मेरी बेटी ठीक रहे बस। मेरा फिर भी मैं सह लेती हूँ, पर ये बीमार होते मुझे अच्छा नहीं लगता। देखिए एकदम इतना लाल चेहरा हो रहा है क्योंकि बहुत फीवर हो रहा है, बहुत ही हाई। ऐसे कॉटन के इस पे मैंने इसके पट्टी कर रखी है क्योंकि बहुत हाई फीवर होता है तो बच्चे को आपको सर पे एटलीस्ट ठंडे पानी की पट्टी करो, डॉक्टर्स कहते हैं इसलिए। हम्म, केक मंगाया तेरे लिए, आंटी ले आई केक है बाबू, आ जा केक खा ले।
कि भावना से केक मंगा के दिया है। केक ही खाना है मुझे, पेस्ट्री भी नहीं खानी। हमने सोचा कौन खाएगा, हम लोग केक खाते नहीं। मैंने कहा कोई बात नहीं, बच्चे की खुशी है, इसके लिए मैं जान भी दे सकती हूँ। केक क्या चीज़ है। कभी कभी कैसा होता है ना, बच्चा उठ जा। अजीब लग रहा होगा आपको भी, अजीब डिमांड है, पर फीवर में ऐसा शायद होता है। पर इसने ऐसी डिमांड कभी नहीं किया, आज पहली बार ही की है। तो वनीला मंगवाया था, फिर भावना का कॉल आया कि वनीला मिल नहीं रहा है। मैंने कहा कोई बात नहीं, इससे पूछा बटर स्कॉच, बोली हाँ। <laughs> तो मैंने कहा कोई बात नहीं, इसलिए ये वाला केक मंगवाया है। कोई सेलिब्रेशन नहीं है, बट फिर भी सेलिब्रेशन है। और बोलूँगी कान्हा जी से कि जल्दी से ठीक कर दे मेरी बेटी को। ये रहे मेरे कान्हा, और आप भी प्रेयर करना कि मेरी बेटी ठीक हो जाए और ठीक ही रहे। बीमार हो रही है तो ना हो। आप लोगों से शेयर करके अच्छा लगता है क्योंकि आप फैमिली हो, बाकी तो फैमिली के नाम पे I am zero. पर ऐसे पल में लगता है कभी कभी कि काश कोई होता। इतना अकेलापन लगता है, इतना खालीपन लगता है। एक यही है घर में, husband चले गए हैं और ये भी चुप हो जाती है, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। घर खाने को दौड़ता है, ऐसा लगता है कि मतलब बिल्कुल सुनसान। I have no words. ये फीलिंग शायद मैं आपको समझा भी नहीं सकती कि अकेलेपन की फीलिंग कैसी होती है। इसलिए मैं कहती हूँ कि इसकी बजाय मुझे बीमार कर दो, मेरी बेटी को बीमार मत करो। बच्चा उठ जा, sorry for the emotions, but कोई बात नहीं है बच्चा। देखो बहुत ज़्यादा फीवर है इसको, बहुत ज़्यादा, बिल्कुल काला चेहरा पड़ जाता है। हम्म, थोड़ा सा खा ले फिर दवाई देता हूँ। हम्म, मंगवाया है ना आपने? पानी दो गरम थोड़ा बोतल में पानी। मेनका का बर्थडे आएगा भाई अब, इसलिए मेनका से केक कटा रहे हैं।
Happy birthday to you.
Birthday to you Riddhima, get well soon. ये रिद्धिमा हमको बेवजह केक कटा रही है, वो बेटा प्लेट रही, प्लेट रही ना, प्लेट में ले ले। तभी इसलिए हमने मेनका से कटा लिया भाई, अब मेनका का बर्थडे आएगा।
मैं कंफ्यूज कर गई।
कोई बात नहीं, आराम से। कभी कभी कोई बात नहीं, बेवजह भी खुशियाँ मना लेनी चाहिए। अब उसका मन था यार, फिर उसने कहा नहीं केक खाऊंगी मैं, पेस्ट्री भी नहीं खाऊंगी, सिर्फ केक ही खाऊंगी।
केक खाना केक खाना था।
तो मैंने कहा ठीक है। फिर यार ऑनलाइन अच्छा नहीं आता बिल्कुल भी।
तो इसके पापा अब गए थे ना, मैं तो गई नहीं है, फिर वो मीरा भी बैठी थी।
तो गाइस चलिए बस यही बोलूँगी कि रिद्धिमा के लिए आप प्रे करना कि वो जल्दी से ठीक हो जाए। देखिए मेरा बच्चा कैसा एकदम हो गया, बस ये जल्दी से ठीक हो जाए, ये दुआ कर देना आप।
बाकी मिलेंगे कल आपको, या जब भी ये ठीक हो गया सही रहेगा। ठीक है बच्चा, बाय बोल दो सबको। देखिए कैसे हो रही है मेरी बेटी, बिल्कुल शैतानी करे कुछ भी करे, पर ऐसे रहती तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।